हेलो, कैसे हैं आप लोग? कभी कभी मन करता है ना कुछ खाने का और चटपटा सा कुछ बना करके खाएं जो जल्दी बन जाए, ज़्यादा टाइम भी ना लगे। तो मैं आप लोगों के साथ बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से chicken tikka shawarma बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें chicken को मैरिनेट करना है। तो थ्री टीस्पून मैं दही ले रही हूँ, हाफ टी स्पून काली मिर्च का powder, half teaspoon red मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला लिया है। थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, ये कलर के लिए है। और वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और ये chicken का बूटी कट किया हुआ छोटा छोटा पीस मैंने कट कर लिया है। इसको इस तरह से मिक्स करेंगे अच्छे से और इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे, एक अंडा डालूंगी और सभी चीज़ को मिक्स करके कम से कम इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देना है। तो अच्छे से मिक्स कर लिया, इस तरह से कवर करके मैं रख दे रही हूँ। इधर गैस को ऑन करेंगे और एक पैन रखेंगे, थोड़ा सा बटर डालेंगे। आप बटर की जगह में ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। बटर मेल्ट हो गया है तो ये मैरिनेट किया हुआ chicken 15 मिनट हो गया है तो मैं इसे डाल करके पका ले रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको कवर कर लेंगे। chicken जब तक सॉफ्ट ना हो जाए पकाना है हमें। तो इसमें ऐड करने के लिए हमें पत्ता गोभी चाहिए, तो इसको मैं बारीक बारीक कट कर लूँगी। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं shawarma बनाने के लिए बता रही हूँ, वो भी chicken tikka shawarma. बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने पत्ता गोभी को कट कर लिया है, अभी प्याज कट करूँगी और थोड़ा सा शिमला मिर्च भी कट करेंगे। तो इसे भी हमें इसी तरह से बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेना है। रेसिपी मेरी अच्छी लगे तो like, share and comments करें। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करें। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, अगर फर्स्ट टाइम में मेरा वीडियो देख रहे हैं तो अगर रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर subscribe करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। chicken सॉफ्ट हो गया है और इसका पानी भी ड्राई हो गया है, तो अभी इसमें कट किया हुआ शिमला मिर्च, प्याज और पत्ता गोभी डाल करके अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। 2 से 3 टीस्पून केचप डाल रही हूँ, थोड़ा सा मेयोनीज डालूंगी, 4 से 5 टीस्पून, थोड़ा सा नमक डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को मैंने बिल्कुल कम कर दिया है और कम फ्लेम पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी गैस से उतार लूँगी और तवा रख दूँगी। मैं मैं आटा गूंद करके रखी हूँ। 1 टीस्पून इसमें ईस्ट डाला है और गर्म पानी में इसको गूंद लिया है। मैदा मैंने हाफ के जी यूज़ करा है और थोड़ा सा नमक डाल करके गूंद करके इसको 10 से 15 मिनट रेस्ट पर रख दिया था। अभी मैंने बेल लिया है। जितना बड़ा आपको shawarma का रोटी बनाना है उतना बड़ा आप बेल लें और दोनों तरफ से अलट पलट करके इसको सेक लेना है। हल्का सा बटर लगा दिया है तो ये देखिए बहुत ही अच्छा रोटी बन करके रेडी हुआ है। तो इस रोटी के ऊपर मैं 1 टीस्पून की जितना केचप और 1 टीस्पून मेयोनीज डाल रही हूँ और अच्छे से इस तरह से रोटी के ऊपर में फैला लेंगे।
और बीच में, रोटी के बीच में थोड़ा सा पत्ता गोभी, थोड़ा सा प्याज और शिमला मिर्च डालेंगे। जो हमने chicken में डाला था उसी को बचा लिया था और ये जो chicken रेडी करके रखा है ये डालेंगे। जितना आपको पसंद है आप उस हिसाब से डालिए। इस तरह से फोल्ड करेंगे, बटर पेपर में रैप कर लेंगे और लीजिए आपका tasty tasty chicken tikka shawarma बनकर के रेडी है। ऊपर से थोड़ा सा कैबेज डाल दीजिए, पत्ता गोभी। ट्राई कीजिए, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बनाएं और एंजॉय करें।